नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन tgt परीक्षा 2021 नागरिक शास्त्र और प्रैक्टिस सेट 42। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, कौटिल्य के अनुसार निम्न में से कौन सा राज्य का अंग नहीं है? तो कौटिल्य के अनुसार जो है निम्न में से कौन सा जो है इसमें राज्य का अंग नहीं है? तो इसमें आंसर होगा ए, सेना। सेना जो है राज्य का अंग नहीं है। क्वेश्चन नंबर दो है, कौटिल्य का मंडल सिद्धांत किससे संबंधित है? तो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत संबंधित है वह है विदेश नीति से। आंसर हो जाएगा बी, विदेश नीति से। क्वेश्चन नंबर तीन है, प्राचीन भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? तो प्राचीन भारत का मैकियावेली कहा जाता है किसे? तो ये कहा जाता है कौटिल्य को। आंसर हो जाएगा डी, कौटिल्य को। क्वेश्चन नंबर चार है, कौटिल्य के अनुसार मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की नियुक्ति का क्या आधार था? कौटिल्य के अनुसार मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की नियुक्ति का क्या आधार था? तो मंत्रियों की नियुक्ति का आधार क्या था? इसका आधार था योग्यता। आंसर हो जाएगा ए इसमें योग्यता। यानी मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की नियुक्ति किस आधार पर होती थी? तो ये होती थी योग्यता के आधार पर। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र प्रस्तुत करता है। तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र क्या प्रस्तुत करता है? तो यह जो है सरकार की कला है और राज्य के सिद्धांत है। इसमें डी आंसर हो जाएगा, ई और सी दोनों इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्न में से किसने माना कि कौटिल्य का मंडल सिद्धांत शक्ति संतुलन पर आधारित है? यानी जो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत है वह जो है शक्ति संतुलन पर आधारित है। ये किसके द्वारा कहा गया या किसने कहा था? तो ये कहा था ए एस अल्टेकर ने। ए एस अल्टेकर ने।
क्वेश्चन नंबर सात है, कौटिल्य के द्वारा राज्य के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था? तो कौटिल्य द्वारा राज्य के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था? तो वह सिद्धांत है, कौन सा सिद्धांत है? तो वह है सप्तांग सिद्धांत। आंसर हो जाएगा बी, सप्तांग सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर आठ है, कौटिल्य के लिए स्वामी का अर्थ है। तो कौटिल्य के लिए स्वामी का क्या अर्थ है? तो कौटिल्य के लिए स्वामी का अर्थ होता है राजा। आंसर हो जाएगा ए, राजा। तो कौटिल्य ने स्वामी का अर्थ राजा बताया है। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से किसने बुद्धजीवियों के वर्चस्व के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? बुद्धजीवियों के वर्चस्व के सिद्धांत का प्रतिपादन किया तो वे हैं ग्रामसी। आंसर हो जाएगा सी, ग्रामसी। तो ग्रामसी का सिद्धांत है प्रधान सिद्धांत प्रमुख है इसके, और इन्होंने जो बुद्धिजीवी की परिभाषा भी निहित की है। क्वेश्चन नंबर दस है, मनुस्मृति में राज्य का स्वरूप है। तो मनुस्मृति में जो है राज्य का क्या स्वरूप है? तो इसका स्वरूप है सावयी। आंसर हो जाएगा ए, सावयी। मनुस्मृति में राज्य का स्वरूप क्या है? सावयी, यानी सावयी का अर्थ होगा सात राज्य, सॉरी राज्य सात अंगों से मिलकर बना है। सावय का अर्थ होगा राज्य जो है सात अंगों से मिलकर बना है, इसको सप्तांग के नाम से भी जाना जाता है। और सप्तांग में कौन था? स्वामी, आमत्यपुर, राष्ट्र, कोष, दंड, मित्र, ये सात जो है राज्य की प्रकृतियां हैं जिन्हें सप्तांग भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, शांति पर्व अध्याय है। तो शांति पर्व अध्याय है किसका अध्याय है? तो शांति पर्व अध्याय है किसका? महाभारत का। आंसर हो जाएगा बी, महाभारत का। यानी शांति पर्व महाभारत का बारहवां पर्व है, जिसमें जो है धर्म, दर्शन, राजनीति, आत्मज्ञान विशद निरूपण किया गया है। और इसके अंतर्गत तीन उप पर्व भी बताए गए हैं, राजधर्मानुशासन पर्व, आपधर्म पर्व और मोक्ष धर्म पर्व। क्वेश्चन नंबर बारह है, मनु किस परंपरा के चिंतक थे? तो मनु जो किस परंपरा के चिंतक थे? तो ये चिंतक थे धर्मशास्त्र के। मनु जो है धर्मशास्त्र परंपरा के चिंतक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लासवेल व मोलस्का का संबंध किससे है? लासवेल व मोलस्का का संबंध किससे है? तो लासवेल और मोलस्का का संबंध है किससे? तो वह है अभिजन से। आंसर हो जाएगा बी, अभिजन से। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कौटिल्य के राजनीतिक विचार किस पश्चिमी विचारक से मेल खाते हैं? तो कौटिल्य के जो राजनीतिक विचार हैं किस पश्चिमी विचारक से मेल खाते हैं? तो वह है मैकियावली। आंसर हो जाएगा डी, मैकियावली। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कौटिल्य के मंडल में कितने राजा सम्मिलित है? तो कौटिल्य के मंडल में जो है कितने राजा सम्मिलित हैं? तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, बारह राजा। तो कौटिल्य के मंडल में कितने राजा सम्मिलित हैं? बारह राजा इसमें सम्मिलित है कौटिल्य के मंडल में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौटिल्य के अनुसार राजा का मुख्य कार्य है। यानी कौटिल्य के अनुसार राजा का मुख्य कार्य क्या होता है? तो राजा का मुख्य कार्य होता है विधि को लागू करना, यानी कानून को लागू करना। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कौटिल्य द्वारा दिए योगक्षेम सिद्धांत का अर्थ है। कौटिल्य द्वारा दिए योगक्षेम सिद्धांत का अर्थ है। तो योगक्षेम सिद्धांत का क्या अर्थ है? तो वह अर्थ है प्रसन्नता और समृद्धि का विचार। आंसर हो जाएगा सी, प्रसन्नता और समृद्धि का विचार। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कौटिल्य समर्थक था। तो कौटिल्य जो है किसका समर्थक था? तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, सीमित राजतंत्र का। कौटिल्य किसका समर्थक था? सीमित राजतंत्र का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कानून उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश है। कानून की यह परिभाषा निम्न में से किसने दी? तो कानून की यह परिभाषा निम्न में से किसने दी? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऑस्टिन ने। किसने दी थी? ऑस्टिन ने। क्वेश्चन नंबर बीस है, कौटिल्य के अनुसार राज्य के तत्व हैं। तो कौटिल्य के अनुसार जो है राज्य के तत्व क्या हैं? तो राज्य के तत्व होते हैं राज्य के सात तत्व। कौटिल्य के अनुसार राज्य के तत्व हैं, तो कौन कौन तत्व हैं ये? तो राज्य के सात तत्व, जिसको सप्तांग कहा जाता है, अभी बताएं इसमें। स्वामी या इसी को राजा कहा जाता था, स्वामी राजा, या दूसरा है आमत्य, या इसी को मंत्री कहा जाता था, तीसरा जनपद, चौथा कोष, पांचवा दुर्ग, छठवां दंड और सातवां मित्र। ये सप्तांग सिद्धांत में सात जो है तत्व है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कौटिल्य के लिए स्वामी का अर्थ है। तो कौटिल्य के लिए स्वामी का क्या अर्थ होता है? तो स्वामी का अर्थ भी बताएं, राजा। आंसर हो जाएगा ए, राजा। राजा को जो है स्वामी कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कानून संप्रभु का आदेश है, यह किसका कथन है? कानून जो है संप्रभु का आदेश है, यह किसका कथन है? तो यह कथन है जॉन ऑस्टिन का। आंसर हो जाएगा ए, जॉन ऑस्टिन।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, अधिकार कानूनों का तथा केवल कानूनों का फल है, बिना कानूनों के कोई अधिकार नहीं, कानूनों के खिलाफ कोई अधिकार नहीं तथा कानूनों से पहले कोई अधिकार नहीं, यह कथन है। तो यह कथन है किसका? ये कथन है बेंथम का। आंसर हो जाएगा ए, बेंथम। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, किसने कानून को उच्चतर शिक्षा सॉरी किसने कानून को उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिए गए आदेश के रूप में परिभाषित किया है? तो आदेश के रूप में परिभाषित किया तो वह है जॉन ऑस्टिन। आंसर हो जाएगा D, John Austin. Question number पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, यह निश्चित है कि सरकार की उत्पत्ति बल प्रयोग के परिणाम स्वरूप तथा बल प्रयोग द्वारा होती है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है स्पेंसर का। आंसर हो जाएगा बी, स्पेंसर का। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।